हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं किडनी में पथरी होने के लक्षण के बारे में। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है, पथरी होना और पथरी के बाद जो आपका दर्द होता है, पथरी की जो समस्याएं होती है वो आजकल बहुत ज़्यादा आम हो चुकी हैं। चाहे वो आपके एडल्ट हों, चाहे वो बड़े बुजुर्ग हों, सभी को लगभग पथरी की समस्या देखने को मिल जाती है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि पथरी होता है तो उसके क्या-क्या लक्षण आपके बॉडी में देखने को मिल सकते हैं, जिससे कि उस लक्षण को आप ऑब्जर्व करके अपनी इलाज करा सकें, टेस्ट करा सकें, और पथरी होने के कारण क्या-क्या है। जी हाँ, ऐसे कौन-कौन से रीज़न है जिसके कारण से पथरी देखने को मिलता है। तो भाई इन सभी चीज़ों की बात करेंगे। पूरे वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए, और आप ये वीडियो किस जगह से देख रहे हो उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जी हाँ, KIDNEY STONE के अगर लक्षण के बारे में बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा अगर किसी को पथरी होती है ना तो पीठ और बाजू के निचले हिस्से में, कमर के एरिया में आपको बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द होगा। क्यों? क्योंकि जहाँ पे किडनी होगी वहीं के एरिया में आपका सिंपली दर्द उतना स्टार्ट होता है और अत्यंत कष्टदायी ये दर्द होता है। ठीक है, पेशाब में खून आना, पेशाब में आपका रेडनेस होना, साथ ही साथ उल्टी, जी मचलाना, ऐसी फीलिंग आना जब कुछ खाते वगैरह हो तो उस दौरान उल्टी वगैरह आना, साथ ही साथ बुखार होना, ठंड लगना, ये भी पथरी के ही सिम्टम में आते हैं। बहुत ज़्यादा थकान, बहुत ज़्यादा कमजोरी फील होना, ये भी आपके पथरी के लक्षण होते हैं। पेट के निचले हिस्से में वही बताया जहाँ पे होगा वो बहुत ज़्यादा ऐठन होना, बहुत ज़्यादा दर्द होना, असहनीय पीड़ा होना, है ना, स्पाज्म होना, साथ ही साथ आपका ऐसा दर्द होना जो कि कुछ चुभ रहा हो, चुभने टाइप वाला दर्द, उसंधी दर्द होता है। साथ ही साथ निचली कमर का दर्द, ये तो कॉमन है ही है, है ना। सूजन हो गया आपके आसपास, वहां पे सूजन हो गया, उल्टी करना, ये सभी के सभी आपके क्या है, पथरी के लक्षण होते हैं और ये ऐसे सिम्टम होते हैं जो कि पथरी में ज़्यादातर देखने को मिल जाते हैं। तो भैया किसी को भी अगर ऐसे सारे सिम्टम आ रहे हैं, खासकर दर्द हो रहा है, उल्टी मिचली आ रहा है, उस दौरान आप सावधान रहें और आप तुरंत डॉक्टर से सलाह जरूर लें, क्योंकि उस condition में पथरी होने के चांसेस बहुत हैं। अब हम बात करेंगे क्या-क्या ऐसे कारण हैं जिससे पथरी होता है। मुख्य कारण यह है कि बहुत ज़्यादा आप तला भुना, ऑयली बहुत ज़्यादा खा रहे हो, उस condition में पथरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। जंक फूड, फास्ट फूड का बहुत अधिक सेवन कर रहे हो तब भी पथरी होने के चांसेस है। यूरिन में केमिकल की अधिकता हो गई, केमिकल ज़्यादा मात्रा में हो गया, उस condition में भी पथरी के चांसेस बहुत होते हैं। विटामिन डी की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है अधिकता, उस condition में भी पथरी होने के चांसेस हैं। शरीर में अगर आप पानी कम पीते हो तो पानी कम पियोगे तो भाई पेशाब होगा ही नहीं अच्छे से, पथरी वहीं रुकी रहेगी। पेशाब जितना ज़्यादा होगा, पानी जितना ज़्यादा पियोगे उससे भी पथरी निकलती है, आपको पता होना चाहिए। तो पानी की कमी ना करना। डाइट की गड़बड़ी होना, डाइट अगर ख़राब हो गया, डिहाइड्रेशन हो गया, वही पानी की कमी, तो इन सभी कारणों से आपका पथरी होने के पूरे के पूरे चांसेस बनते हैं।
उसके बाद अगर हम बात करते हैं भाई क्या क्या बातों का ध्यान रखना है, अगर आपको पथरी के सिम्टम है, पथरी हो रहा है, तो भैया आपको ये ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखना है, कंट्रोल करना है। अनावश्यक आप जब भी दर्द हो तो पेन किलर बार बार ना लो, पेन किलर लेने से अच्छा जांच कराओ, डॉक्टर को दिखाओ, वो ज़्यादा सही है। बार बार पेन किलर लोगे दर्द तो ठीक हो जाएगा, लेकिन वो पथरी बड़ी होती जाएगी, बड़ी होती जाएगी, दिक्कत हो जाएगा। नमक और मीठे का सेवन कम से कम करें, मांस का सेवन कम से कम करें, जो आपके है ना चिकन वगैरह होते हैं, मटन वगैरह, उसका सेवन कम से कम करें। चॉकलेट हुआ, कोका कोला हुआ, कोल्ड ड्रिंक हुआ, कैफीनेटेड प्रोडक्ट है ना, वो सारी चीज़ें आपको कम पीनी होगी। इन बातों का आपको ध्यान रखना है कब, जब पथरी से आप पीड़ित हो या पथरी का सिम्टम हो। फिर अगर हम बात करते हैं किस चीज़ का सेवन करना चाहिए जब आपको पथरी होती है, नारियल पानी। जी हाँ, नारियल पानी खूब ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए। गाजर और करेला की सब्जी या गाजर करेला का जूस वगैरह जैसे पीना उसे पी सकते हो। केला खाएं, इसका जूस भी पी सकते हो, बनाना शेक भी पी सकते हो। ओट्स का सेवन करना चाहिए आपको, क्योंकि ओट्स में आपके पथरी रोधक गुण पाए जाते हैं। बादाम आपको खाना चाहिए, इसमें पोटेशियम मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि पथरी को निकालता है, पथरी के दर्द को भी दूर करता है। हर दिन आपको 10 से 12 गिलास पानी पीना ही पीना है। पानी जितना ज़्यादा पियोगे पथरी के लिए उतना ही अच्छा है। पानी इसका मेन उसका कह सकते हो स्रोत है, ठीक है, आ, निकालने का स्रोत है ना। तो भाई ये सब चीज़ आपको खाना पीना है, बाकी इन बातों का ध्यान रखना है जिनको पथरी के लक्षण है। बाकी पथरी होने के मुख्य कारण की भी हमने बात की, क्या क्या ऐसे कारण होते हैं और पथरी होने के लक्षण, मतलब पथरी होने के लक्षण, कारण, उपाय, सारी चीज़ों संपूर्ण जानकारी हमने इसके बारे में दी। उम्मीद होगी जानकारी हेल्पफुल रही होगी। आप किस जगह से वीडियो देख रहे हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसी तरीके से ढेरों स्वास्थ्य से जुड़े टॉपिक के वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे। चैनल पे बने हुए प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much, all the very best.